हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे MQR किचन में आज MQR किचन में सेजोन फ्राइडेस बना है आई यही देखते हैं किन किन चीजों की जर्रत है हमने यहाँ पर चावल लिये हैं बास्मती राइस साड़े साथ सो ग्राम चावल लिये हैं हम चावल को अच्छी तरह धोलेंगे धोने के बाद हम आधर घंटे के लिए चावल को भीजा कर रखेंगे हम चावल बनाने के लिए एक पानी चड़ाएंगे और इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार और तेल भी हम डालेंगे टू टेबल स्पुन तेल डालना जरूरी है क्योंकि चावल खिला-खिला रहता है और हम इसमें एक उबाल आने तक इसको ढ़क के रखेंगे पानी उबल गिया अब हम इसमें चावल जो धो के रखेते चावल उस चावल को हम डाल देंगे दोस्तो हमें चावल को कुक करना है 80% अब हम देखेंगे चावल पक रहा है कि नहीं एक बार चला के देखेंगे अभी चावल पका नहीं है दोस्तों हम थोड़ी दर और पकाएंगे अब हमारा चावल पकने को आया है दोस्तों चावल पक गया है अब हम इसको छानेंगे अब हम छानने जा रहे हैं अची थरा से उसको छान लेंगे अब हम इसे थंड़ा होने के लिए रखेंगे इसके बाद हम थोड़ा इसको फैला देंगे चावल को 15 मिनिट रखना है इसके बाद हम आगे के प्रोसेस करेंगे अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें तेल डालेंगे तेल गरम होने के बाद पियाज डालेंगे पियाज मैंने दो पियाज ली हैं यहाँ पर आप चावल के हिसाब से अपना सब्जियों को अपले लीजिए मैंने 700 ग्रम चावल ली थी इसके हिसाब से मैं अपनी सब्जियों को डाल रही हूँ आप जितने भी बनाना चाहेंगी उस हिसाब से आप सब्जिया ले सकती हैं हम पियाज को थोड़ा भूनेंगे गोलन फ्राइ करेंगे अब हमारी मिर्चे को डालेंगे मैंने 10 हरी मिर्च ली हैं तीखा कम खाना पसंद करते हैं तो आप अपने अनुस्ता डाल सकते हैं उनको भी हम फ्राइ करेंगे गाजर ये एक कपली हैं गाजर को भी हम फ्राइ करेंगे बीन्स आधा कपली है उनको भी फ्राइ करेंगे हम सिम्ला मच लेंगे एक कप इसको भी फ्राय करेंगे अच्छी तरह से फ्राय होने के बाद नमक लेंगे दो चमच आप अपने स्वाद का अनुसार नमक लीजिएगा सब्जियों का अच्छी तरह से फ्राय करेंगे श्राय करे अनुसार नमक लेंगे इसके बाद सोया सोस दो चाम मच्छ विनिगर लेंगे दो चम मच्छ अब हम डालेंगे सेजवान फ्राइडेस मसाला दो पैकेट ली है मैंने अब अगर पांस ग्राम चावल बनाएंगे तो एक पैकेट डाल सकते हैं अब हम इन मसालों का अच्छे से भूनेंगे मसालों के भूनने के बाद अब हम चावल को डालेंगे अब हम चावल को डालेंगे चावल को अच्छी तरह से फ्राइड करेंगे सब चावल को डालने के हमें तेज आज पर चावल को फ्राई करना है अच्छी तरह मिलाएंगे चावल को तेज आज पर ही मिलाईएगा अच्छे बांद गलके पर ही जगा जो फिöttाप ने करक् nggak जो किया जा कको फिए उने तूनम्न आज比較 ही मिलाएंगे चल्ली तरह ingredient अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज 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 लाइक एंड सेड सब्क्राइब्स कर दिजेगा तो मिलते हैं एकले वीडियो में